नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PoojaGharsansar में। दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि 70% महिलाएं यानी कई सारी महिलाएं जो नेचुरल तरीके से कंसीव करना चाहती हैं और अभी तक उनको गर्भधारण नहीं हुआ है, तो क्या कारण है जिस वजह से आपको गर्भधारण नहीं हो पा रहा है, प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही हैं आप। इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखना, क्योंकि कई सारी महिलाएं बहुत सारे इलाज, उपाय, नेचुरल रेमेडी सब कुछ करके थक चुकी हैं, फिर भी उनको गर्भधारण नहीं होता है, तो वो काफ़ी ज़्यादा निराश हो जाती हैं। फिर भी फ्रेंड्स, आपको मैं यही बताना चाहूँगी कि इस वीडियो को देखने के बाद आप बहुत ज़्यादा मोटिवेट हो जाएंगी और उसके बाद आपको गर्भधारण जल्द से जल्द करने के उपाय मैं बता रही हूँ, उसे फॉलो करने के बाद आपको मोर देन वन मंथ के अंदर ही गर्भधारण भी हो जाएगा। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, जो भी पहली बार चैनल को देख रहे हैं वो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑन कर लें, ताकि ऐसे ही मोस्ट लेटेस्ट और इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको प्रतिदिन मिलते रहें। आइए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मोस्टली क्या होता है, जब आप गर्भधारण के लिए ट्राई करती हैं तो आपके एग की क्वालिटी क्वांटिटी अच्छी होनी चाहिए, लेकिन कई सारी महिलाओं में क्या होता है, एग का प्रोडक्शन ठीक से होता ही नहीं है। कई सारी महिलाओं को पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम्स होते हैं, डिजीज़ होते हैं, जिसकी वजह से छोटे-छोटे एग बनते तो हैं आपकी ओवरी में, पर ये रप्चर नहीं हो पाते हैं या फिर ये मैच्योर ही नहीं हो पाते। तो ऐसी कंडीशन में आप गर्भधारण नहीं कर पाएंगे। इसके साइन और सिम्टम्स आपको फील ही नहीं होती है, क्योंकि इसका कोई इम्पॉर्टेंट लक्षण नहीं होता है जिस जिससे एग्जैक्ट अनुमान लगाया जा सके कि आपको यही वाली प्रॉब्लम है। कई सारी महिलाओं में क्या होता है, इसी एक कारण की वजह से ovulation भी नहीं हो पाता है। समय पे आप ovulation को ट्रैक करना चाहती हैं, लेकिन ओवुलेट आप हो ही नहीं पाती हैं, क्योंकि आपकी एग की क्वालिटी क्वांटिटी ख़राब हो चुकी है। कई सारी महिलाओं में एग का प्रोडक्शन भी बंद हो जाता है। तो ऐसे कंडीशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए समझना कि गर्भधारण आपको नहीं हो पाएगा। कई सारी महिलाओं में हार्मोनल इन कंडीशन इनबैलेंस होता है, एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन अपना लेवल ठीक से बना ही नहीं पाता, जिसकी वजह से आपको गर्भधारण नहीं हो पाता। आपकी कई सारी ऐसी कंडीशन होती है जो गर्भधारण के लिए बिल्कुल भी एप्लीकेबल नहीं होती है। ये सारी परेशानियां होती हैं बच्चेदानी के होने वाली प्रॉब्लम की वजह से। अब हम क्या करें ऐसा कि आपकी एग की क्वालिटी और क्वांटिटी जल्द से जल्द अच्छी हो जाए। कई सारी महिलाएं बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है, कई सारे कमेंट करती हैं कि नेचुरल रेमेडी हम ले तो रहे हैं लेकिन कोई भी इफ़ेक्ट नहीं हो रहा है, कोई भी असर नहीं हो रहा है और हमें गर्भधारण नहीं हो पा रहा है। फ्रेंड्स, मैं अगर साइंटिफिकली आपको बताना चाहूँ तो कई सारे ऐसे मेडिकल ट्रीटमेंट होते हैं, फॉलिकल स्टडी होते हैं, जिनमें ये सारे लक्षण और ये सारे सिम्टम्स को चेक किया जाता है और समझा जाता है कि आपका एग कितना मैच्योर हुआ है या ये कितना कैपेबल है कंसीव करने के लिए। अगर एग में किसी भी प्रकार की कमजोरी होती है तो अननेचुरल तरीके से कुछ इंजेक्शन्स लगाए जाते हैं, एग को मैच्योर्ड किया जाता है और इसको फर्टिलाइजेशन के लिए तैयार किया जाता है फ्रेंड्स। लेकिन जो भी अननेचुरल तरीका होता है वो अनहेल्दी होता है और आगे जाके हो सकता है कि आपके बच्चे में भी किसी प्रकार की प्रॉब्लम आ जाए। तो अगर इतनी सारी परेशानी हो सकती है और 70% महिलाएं इसी एक प्रॉब्लम की वजह से गर्भधारण नहीं कर पा रही हैं, तो आपके लिए ये जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि जो नेचुरल चीज़ें होती हैं वो कई अच्छी होती हैं अननेचुरल चीज़ों से। यानी कि मेरा कहने का मतलब है कि आपको सबसे पहले क्या करना है फ्रेंड्स, स्ट्रेस फ्री रहना है, साथ ही साथ आपको कुछ चीज़ों का सेवन ज़रूर करना चाहिए आपकी डाइट में, ताकि आपके एग की क्वालिटी और क्वांटिटी जो है वो अच्छी हो पाए। इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा फ्रेंड्स कि नट्स आपको खाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, जिसको सूखे मेवे कहते हैं। अखरोट, बादाम, ये सारी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती हैं। इसमें नेचुरल तरीके से विटामिन की मात्रा बहुत ही अच्छी होती है। तो थोड़ी बहुत नट्स का सेवन करना स्टार्ट कर दीजिए, ये बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट करता है, आपके यूट्रस में अंडे बनाने की क्वालिटी को बढ़ा देता है, इम्प्रूव। साथ ही साथ फ्रेंड्स आपकी यूट्रस को स्टिमुलेट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपके लिए विटामिन्स का कंजप्शन। अब विटामिन्स आप नेचुरल तरीके से भी ले सकते हैं और इसके सप्लीमेंट्स भी ले सकते हैं, लेकिन हम हाईली रिकमेंड करते हैं कि जो विटामिन्स के सप्लीमेंट्स होती हैं वो लॉन्ग टाइम तक आप नहीं ले सकते हैं, लेकिन नेचुरल विटामिन्स जो होती हैं वो ग्रीन लीव्स में बहुत ही ज़्यादा होती हैं। जो भी हरे पत्तेदार साग सब्जियां होती हैं अभी बहुत ही ज़्यादा मार्केट में अवेलेबल होती हैं। सरसों का साग, बथुआ का साग, चने की साग, हरे पत्तेदार सब्जियां, पालक, मेथी, ये सारी चीज़ें आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। ब्रोकली का सेवन करिए। जो भी ग्रीन वेजिटेबल्स हैं उनमें सब में विटामिन्स की कंजप्शन काफ़ी ज़्यादा हाई होती है, जो कि आपके यूट्रस को स्टिमुलेट करने के साथ ही साथ आपके जितने भी हार्मोन्स इनबैलेंस हैं उन सभी को रेगुलर करती हैं और फिर से एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल जो है वो सही रूप से आपके शरीर में बनना स्टार्ट हो जाता है, तो आपकी एग की क्वालिटी भी अच्छी होती है और आपको गर्भधारण भी जल्द से जल्द होता है। साथ ही साथ फ्रेंड्स आपको पानी पीना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। कई सारी महिलाएं रेगुलर बेस पे पानी सही तरीके से नहीं पीती हैं, तो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगी फ्रेंड्स, लगभग एक हेल्दी शरीर को 12 से 13 गिलास पानी पीने की ज़रूरत होती है पर डे, लेकिन आप चाहें तो इसे कम भी कर सकते हैं। 7-8 गिलास पानी पियेंगे तब भी आपका शरीर हेल्दी रहेगा। आपकी रिप्रोडक्टिव सिस्टम को हेल्दी रखने के लिए, यानी जब आप ज़्यादा पानी पीते हैं तो विषैले पदार्थ आपके शरीर से बाहर होते जाते हैं, जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है उसकी सप्लाई अच्छे से बढ़ जाती है और आपके यूट्रस तक पहुंच पाती है, जिससे कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड आपकी एक की क्वांटिटी को बनाने में मदद करता है, ये बहुत ही इम्प्रूव करता है आपके यूट्रस को। इस वजह से आपको पानी अच्छे से मात्रा में पीना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कुछ ऐसे एक्सरसाइजेस भी होते हैं जो ऑक्सीजन कंजप्शन बढ़ाता है और आपकी यूट्रस में बहुत ही अच्छे से ऑक्सीजनेटेड ब्लड पहुंचाने की सप्लाई को बढ़ा देता है। इसके लिए आप छोटे मोटे एक्सरसाइजेस कर सकते हैं। डेली रूटीन, घरेलू काम, झाड़ू पोछा करते हैं, बहुत अच्छी बात है। इसके साथ आप टहल सकते हैं। अदरवाइज़ आप कोई भी फिजिकल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व नहीं है, किसी भी प्रकार की योगा एक्सरसाइज नहीं करते हैं, तो आप हल्के फुल्के यानी प्राणायाम या फिर आप सूर्य नमस्कार या फिर बहुत सारे ऐसे आसन होते हैं जैसे कि बटरफ्लाई आसन है, स्क्वाट एक्सरसाइजेज है, ये कई सारे हैं जो आप गूगल पे देख सकते हैं। यहाँ पे मैं पिक भी आपको लगा देती हूँ, जो डेली बेसिस पे आपको करीब 15 मिनट्स तक करना है। इट्स इनफ फॉर यू, इससे बहुत ही अच्छा आपका रिप्रोडक्टिव सिस्टम हो जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, अंडे की क्वालिटी सही करने के लिए और जल्द से जल्द प्रेगनेंसी के लिए आपके एग को तैयार करने के लिए शतावरी चूर्ण एक बहुत ही बेस्ट विकल्प होता है। तो आप शतावरी पाउडर को रात में डिनर के बाद एक गिलास गुनगुने दूध में एक चम्मच मिलाकर ज़रूर पिएं, इससे बहुत ही बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। आपकी ovulation जो है वो रेगुलेट होना स्टार्ट हो जाएगी, पीरियड साइकिल भी रेगुलर हो जाएगा। आपको किसी भी प्रकार से स्ट्रेस है जो कि अगेन मेंटल रिलैक्समेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है, आपको शतावरी पाउडर, तो शतावरी पाउडर जैसे ही आप लेंगे आपका मेंटली स्ट्रेस डाउन होने लगेगा लेवल और आपके सारे हार्मोन्स नॉर्मल काम करना शुरू कर देंगे। बाकी सारे जो मैंने आपको होम रेमेडीज़ बताए हैं उसके कई सारे वीडियोज़ मेरे वीडियो के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, उन्हें देखना और वॉच करना स्टार्ट कर दीजिए। मोर देन 15 वीडियोज़ आप देखिए, इसमें कई सारे हर्ब्स बताए गए हैं, कई सारे नेचुरल रेमेडीज़ बताए गए हैं, आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट बताए गए हैं, जिससे कि आपको बहुत ही जल्दी कंसीव होगा। कई सारी महिलाएं कंसीव कर चुकी है नेचुरल तरीके से, तो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। इन सारे टिप्स को आपको बस फॉलो करना है। एक अगेन मैं बताना चाहूँगी लास्ट में कि ovulation ट्रैक करना बिल्कुल ना भूलें। बहुत ही बेस्ट तरीके और बेस्ट एग्जांपल्स मैंने बताए हैं अपने वीडियोस में ovulation ट्रैक करने के, उनको भी देखिए, उन सारे सिम्टम्स को समझने की कोशिश करिए और ovulation के दौरान ही आप ये सारे होम रेमेडीज़ को कंटिन्यू करते करते और आप कॉन्टैक्ट में रहेंगे तो ही आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी है, मन में कोई भी डाउट और शंका है, तो आप कमेंट करके फ्रिक्वेंटली मुझसे पूछ सकते हैं, जिसके आंसर आपको मिल जाएंगे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें, लाइक करना और सब्सक्राइब करना भी ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर ऑन कर दें। आज के लिए फ़िलहाल इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं जल्दी एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, नमस्कार।